हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। तो आज इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे इस सूट की कटिंग, अम्ब्रेला कट जिसे रेव कट बोल देते हैं, विद दुपट्टा। इससे पहले मेरी वीडियो आ चुकी है ट्रांजिशन वाली, उस वीडियो के अंदर फैब्रिक का नेम, कितने रुपए मीटर है और कितने मीटर फैब्रिक है, ये गोल्डन कलर का क्या है, वो सब कुछ उस वीडियो में एक्सप्लेन है। तो मेक श्योर वो वीडियो जरूर देख लेना। और इसकी जो प्रिंसेस कट मैंने ऊपर रखा है उसका पैटर्न के जो ड्राफ्ट मैंने किया था उसकी वीडियो भी अलग है, वो भी आप देख लेना, क्योंकि सिर्फ मैं यहाँ पे पैटर्न यूज़ करूँगी, बताऊँगी नहीं कि कैसे कटिंग की है। So without any further do, so let get started. सबसे पहले मेरे पास आठ मीटर फैब्रिक था यहाँ पे, जिसके अंदर मैंने ढाई मीटर दुपट्टा निकाल दिया, यहाँ पे लेंथ वाइज में ले लिया और लेंथ उसकी निकाल दी दुपट्टे की। अब जितना फैब्रिक बचता है उसमें से हमें पहले ऊपर का जो प्रिंसेस कट हम बोल रहे हैं वो हिस्सा निकालना है। तो उसके लिए मैंने ऐसे कपड़े को, इसका जो विड्थ है कपड़े जिसे हम पैना बोलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा है, डेढ़ मीटर है। तो बैक मैंने नॉर्मली रखा है पैटर्न और एक लेंथ निकाली है फैब्रिक की, कटिंग नहीं की एग्जैक्ट, जैसे मतलब पैटर्न की कटिंग है। नेक्स्ट जितना कपड़ा बच गया, ढाई मीटर दुपट्टे में निकल गया और आधा मीटर यहाँ मान लो, अब जितना बच गया पाँच बच गया, पाँच को मैंने इस तरीके से फोल्ड कर दिया। ये फोर लेयर के अंदर कपड़ा पड़ा है, इस टाइम पे आपको जो दिख रहा है फोर लेयर में कपड़ा है, यहाँ पे जॉइंट है जो मैंने दिखाया और वो ओपन साइड है। अब ऊपर से हम कमर के मार्क लगाएंगे, कमर का मेजरमेंट के अकॉर्डिंग मार्क लगाएंगे। तो मेरी कमर पंद्रह रेडी करनी है, इसमें एक इंच प्लस करके सिक्सटीन इंचज़ का हाफ कर दूंगी एट इंच, क्योंकि ये टू पार्ट है। ये जो आपको फोर लेयर में दिख रहे हैं, क्योंकि एक साइड से जॉइंट है, जॉइंट जैसे खुलेगा वो एक पार्ट निकलेगा, फिर वो दूसरा भी एक पार्ट निकलेगा, वो इसलिए चार पार्ट हैं। तो चारों पार्ट को रखा मैंने, ऊपर से कमर में मेरी फिफ्टीन इंचज़ हैं रेडी, सिक्सटीन वन इंच उसमें ऐड करूंगी और फिर मैंने इसका हाफ कर दिया एट इंचज़। तो ऊपर ये एट का मार्क है जो आप देख रहे हो, जो भी मैंने कट किया है एट का मार्क है, हाफ कर दिया जस्ट, ठीक है। और उसके बाद नीचे जितनी लेंथ चाहिए, पहले तो मैंने लेंथ प्लस रखी थी, वाली फोर्टी टू लेंथ रखी थी मैंने ऊपर से लेकर नीचे। बस ऐसे कभी भी रेव की कटिंग अच्छी नहीं होती। रेव की कटिंग मैं इन फ्यूचर मतलब आगे वीडियो में कभी भी बताऊँ, क्योंकि इसमें मैंने शूट नहीं किया कि कैसे कटिंग करनी है, उससे बिल्कुल भी ऊपर नीचे नहीं जाता आपका अम्ब्रेला कट। होता ना कभी वन साइड से नीचे हो जाता है, एक साइड से ऊपर काटते रहते हैं काटते रहते हैं, वो झंझट खत्म हो जाएगा। मैं आपको ट्रिक बताऊंगी इसके आगे, मतलब कभी और वीडियो में, इसमें तो मैंने शूट नहीं किया। नेक्स्ट अस्तर वाला फैब्रिक लिया, जो पैटर्न था रखा और साइडों से कटिंग स्टार्ट कर दी। ये पैटर्न वाली वीडियो आपको देखनी पड़ेगी, इसलिए यहाँ पे आसानी हो रही है कटिंग करने में। तो अस्तर वाले फैब्रिक पे करना है पहले। उसके बाद जो मेन फैब्रिक है, अब पैटर्न कट कर लिया अस्तर पे, अब अस्तर को जो पैटर्न कट किया वो इसके ऊपर रख दो, मेन फैब्रिक भी कट हो जाएगी, हमारा बैक कट हो गया। नेक्स्ट हम मूव करते हैं फ्रंट की साइड। ये प्रिंसेस कट वाला पैटर्न है, तो दोनों साइड डबल डबल चाहिए हमें यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो लॉन्ग वाला है यहाँ ये वाला डबल, ये साइड से जॉइंट होना चाहिए, ये साइड से जॉइंट है फैब्रिक। अब मैंने मार्क लगा लिया। इसके बाद ध्यान से देखो, मार्क लगाने के बाद यहाँ पे दो इंच या फिर पैर पैर जितना हम स्टिच में लेते हैं इतना आपको एक्स्ट्रा लेना है, ठीक है। इतना एक्स्ट्रा ऊपर से नहीं लेना, जहाँ तक मैं आपको निशान है वहाँ तक एक्स्ट्रा लेना है। और सेम इसमें भी ऊपर से लेके यहाँ तक आपको एक्स्ट्रा लेना है। ध्यान से देख लेना वीडियो, एक बार वापस देख लेना अगर आपको ना समझ आए तो। नीचे से एक्स्ट्रा नहीं लेना, सिर्फ ऊपर से लेना, जहाँ पे हमारा वो प्रिंसेस कट ऐड होगा। उसके बाद कटिंग कर ली, जो जो मैंने आपको दिखाया था इतना एक्स्ट्रा, और ये बीच में से जॉइंट है, जॉइंट होना चाहिए मेक श्योर। उसके बाद ये जॉइंट आ गया ना, ये हमारा फ्रंट साइड और प्रिंसेस कट दोनों पार्ट को रखा मैंने मेन फैब्रिक के ऊपर, और अब हम सेम ऐसे ही कट कर देंगे। यहाँ पे हमें कुछ भी प्लस नहीं करना, ऑलरेडी हम प्लस कर चुके हैं, बस उसी के अकॉर्डिंग हमें इसे कटिंग कर देनी है।
तो यहाँ पे कटिंग हो चुकी है, ये फ्रंट है, इस पर हम अब नेक डिटेलिंग करेंगे, नेक बनाएंगे मतलब। तो ये आपको दिखा रही हूँ मैं नीचे मेन पार्ट, ये ऊपर का अस्तर वाला पार्ट। नेक्स्ट ये हमारा फ्रंट और वो ऊपर हमारा बैक, पैटर्न भी साथ में रखा हुआ है और कटिंग भी साथ में दी हुई है। बैक का अस्तर और मेन फैब्रिक सब कुछ कट हो चुका है। नेक्स्ट हमें जॉइंट करना है प्रिंसेस कट को, इस तरीके से जॉइंट करना है जैसे यहाँ पे रखे हुए हैं, ठीक है। ये हमारा बैक भी पड़ा है साथ में और अभी मैं आपको जॉइंट करना बताती हूँ। तो इस तरीके से आपको रखना है, देख लेना कौन सा किस साइड आएगा, इसके ऊपर रख के इस तरीके से वहाँ से आपको स्टिच करना है पैर पैर, और फिर नीचे की तरफ इस तरह के करके वो हो जाएगा। जब आप Stitching करोगे ना ऑटोमेटिक हो जाएगा ऐसे। तो यहाँ पे स्टिच कर देना। नेक्स्ट गले के लिए फ्रंट 7.2 इंचेस गला ऑलरेडी लिख रखा है मैंने ऊपर, वो बैक 10 इंचेस गला है और चौड़ाई ऊपर से तीस थ्री इंचेस है, नीचे से मैंने सवा तीन कर दिया, राइट टू पॉइंट प्लस कर दिया, टू थ्री पॉइंट। तो यहाँ पे हमारा फ्रंट और बैक दोनों, ये गले नॉर्मल मैं बता नहीं रही कैसे कटिंग वगैरह सब कुछ, वो नॉर्मल है सब कुछ है, तो इसलिए ऐसे दिखा दिया। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ये कॉपर कलर का यूज़ कर रही हूँ गुना, इसमें मैंने स्ट्रिप्स कट की हैं जैसे कि आप दिखा रही हूँ मैं, और ये जो स्ट्रिप्स की चौड़ाई है एक इंच है और इसमें मैंने इस तरीके से इसको रेडी करना है, एक इंच चौड़ाई है इसकी, और इस पर मैं लगा रही हूँ फ्यूज़ पेपर ताकि सफाई आए। अब इसको कैसे फोल्ड करना है वो मैं आपको आगे दिखाती हूँ। हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। सबसे पहले ऐसे खोल के दिखा रही हूँ मैं आपको, पहले अंदर प्रेस से करना सारा काम, ये अंदर वाली साइड फोल्ड किया, फिर ऊपर से ला के फिर फोल्ड कर दिया। अब ये राइट साइड कुछ ऐसा लगेगा। सेम ऐसी बना के स्ट्रिप्स फोल्ड करके हमें नेक पे लगानी है राउंड में, ऐसे ऊपर रख के दोनों साइड स्टिच आएंगी, आगे भी पीछे भी। करने को आप गले में नॉर्मली भी कर सकते हो, जैसे हम पहले गला बनाए थे अटैच करके ऊपर साइड ला के वैसे भी कर सकते हो, बट मैंने सिंपली करा है। थोड़े से सल आएंगे बीच में से जहाँ पे राउंड होता है, बट वहाँ पे बारीक लेनी है आपको स्ट्रिप्स और फिर लगाना है, फिर सफाई आएगी। तो अभी सफाई के साथ काम हो रखा है ये वाला। तो ये हमारे बैक और फ्रंट नेक रेडी हैं। जो हमारे अस्तर वाला फैब्रिक था नीचे लाइनिंग जिसकी हमने की थी, अपर पार्ट की निकाल दी, प्रिंसेस कट निकाल दिया, उसके बाद फोल्ड कर लिया, फोल्ड करके फोर लेयर, अब ये एट लेयर हो गई है, ठीक है। पहले जब फोल्ड किया था, अब वापस उसके ऊपर रखा मैंने, जैसे समोसा कट हम बोलते हैं, तो ये अब एट लेयर है टोटल, एट लेयर होगी। अब एट लेयर है तो मैं ऊपर से फोर ले रही हूँ। आपको ध्यान है पहले मैंने जब कट किया था तो फोर लेयर थी तो मैंने आठ लिया था, अब उसका भी आधा इंच कर देना है, मतलब मेरी सिक्सटीन कमर है, उसका हाफ किया एट, उसका हाफ करना है फिर हमें, क्योंकि ये मेरी एट लेयर है। और लेंथ ले ली, जितनी लेंथ थी कपड़े मैंने उतनी ले ली, मैंने देखी नहीं क्योंकि मुझे पता है मुझे सूट की लेंथ काफ़ी रखनी थी। मैंने खोल के दिखा दिया आपको एक पीस, ये हमारा वन पीस है मतलब आगे वाला। उसके बाद मैंने अटैच कर दिया, प्रिंसेस कट अटैच हो गया, गले बन चुके हैं, शोल्डर मैंने अटैच कर दिया। नीचे से फिर हमें ये जो कट किया अभी रेव के अंदर, अम्ब्रेला के अंदर, अस्तर भी और सूट का जो फैब्रिक था वो भी। सबसे पहले आपको जो नीचे का हमने मेन फैब्रिक पे जो कट किया था अम्ब्रेला, ये वाला दोनों साइड अटैच करना है, फ्रंट और बैक। सिंपली जैसे अटैच करते हैं वैसे ही अटैच करना है। उसके बाद आपको अस्तर अटैच करना है, पहले अस्तर नहीं करना, अदरवाइज फ्रंट आगे वाले साइड पे अस्तर आ जाएगा। तो इस तरीके से करके अटैच, तो साइड में फिर आपको फिटिंग करनी है। अभी मैं आपको पहन के दिखाती हूँ कि कैसा लग रहा है। एक ट्रायल, मतलब ये तो पहना नहीं है, ऊपर से लगा के दिखा रही हूँ। ये ऊपर का अस्तर है, उल्टा है, ये ऊपर का अस्तर है और ये नीचे का जो है ये फैब्रिक है। अभी मैं इसको राइट साइड करके आपको दिखा रही हूँ। इतना लंबा ये बना है कटिंग के बाद।
अभी मुझे इतना लंबा रखना नहीं है क्योंकि इसमें मैं ये गोल्डन कलर का जो भी फैब्रिक है इसको यूज़ करूँगी, नॉट गोल्डन सॉरी कॉपर, तो इसलिए लेंथ मैं थोड़ी कट करूँगी। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ अगेन गुना, और इसमें मैंने जो चौड़ाई ली है, अब पीसेस कट करूँगी इसके, चौड़ाई जो इसके मैं लिए छः छः इंच की ली है, छः से एक दो पॉइंट कम हो सकता है, इतनी मैंने चौड़ाई पे लगा के पेन से मार्क लगा लिए और इनको मैं अब कट कर दूंगी। फिर इन पे फ्यूज़ पर लगाना है, फिर इसको लगाना है। लास्ट वीडियो में जब मैंने येलो सूट स्टिच किया था जो ईशा बुरा नहीं पहना था, उसकी रिक्रिएशन मैंने की थी, उसमें आप लोगों ने पूछा था हमें ये समझ नहीं आया आप लोगों ने कैसे किया, ये कैसे लगाया सूट पर, तो वो मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से बताऊँगी, अब आप देख लेना। तो यहाँ पे फ्यूज़ पर लगा लिया, चार मैंने पीस कट किए थे इसमें, चारों पे लगा लिया। अभी जो घेरा है मैंने ऊपर से अटैच किया था ना कमर से, तो आपको रख के दिखा रही हूँ साइडों पे कुछ ऐसा लग रहा है, इतना ज़्यादा घेर है इसका, पाँच मीटर के अंदर सिर्फ घेर बना है इसका। नेक्स्ट यहाँ पे दो पार्ट्स को मैंने जॉइंट कर दिया। जॉइंट करने के बाद आपको वन साइड फोल्ड कर देना है प्रेस की मदद से, ठीक है। वन साइड आपको फोल्ड कर देना है, बीच में जॉइंट कर लिया, वन साइड मैंने इसे फोल्ड कर दिया। ऊपर वाले साइड आधे इंच पर आपको पेन से ऐसे मार्क लगा देना है ताकि जब हम स्टिच करें ना, इसको लगाएं तो सल ना आए, क्योंकि रेब होता है, रेब में ऑटोमेटिक सल आ जाते हैं, उसी से बचने के लिए हमें बिल्कुल सही से जाना है। और जो फोल्ड किया उसको फिर से फोल्ड करना है, ऐसे मैंने अभी आपको दिखा रही हूँ, ठीक है। उसके बाद फिटिंग कर दी, वो वाला बाद में लगाऊंगी क्योंकि फिटिंग करना ज़रूरी है, फिटिंग करके ही हम नीचे का बॉर्डर लगा सकते हैं। तो फिटिंग मैंने कर दी है और फिटिंग करते वक्त जो अस्तर का है वो मैंने साथ में अटैच कर दिया, क्योंकि जो अस्तर का घेर है वो सूट से भी दो तीन इंच कहीं प्लस में है। मैंने कट नहीं किया था क्योंकि चलता है, अस्तर कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा वो चलेगा। हालांकि कम भी कर लो कोई दिक्कत नहीं, उसको अलग से अटैच कर सकते हैं फिर हम, मतलब इसकी फिटिंग अलग से होती है। अभी हमें कैसे करना है, यहाँ पे साइड से स्टिच किया हुआ था, ऊपर से ऊपर से लाइन लगाई हमने, फोल्ड किया प्रेस की मदद से, ऐसे पूरा तैयार कर लेना पहले आपको, फिर आपको लगाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब मैं आपको बताती हूँ लगाना कैसे है। शर्ट का राइट साइड लो, ये ऊपर जो पड़ा है राइट साइड है, इसका भी राइट साइड लो, रखा इस तरीके से, इसको इसके ऊपर से रखा। अब यहाँ पे आपको स्टिच करते जाना, जहाँ पेन मैंने चलवाया था ना आपको, वो लाइन बनवाई थी इसलिए बनवाई ताकि कोई कमी ना आए, मतलब कोई सल ना आए। तो यहाँ पे स्टिच करना आपको, फिर पलट के हम इसे सीधा कर देंगे। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कैसे, मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ अभी इसके बाद। तो यहाँ पे मैंने स्टिच कर दिया पूरे घेरे पे, ठीक है। एक स्टिच जो मैंने जहाँ पे पेन से मैं लाइन लगाया था वहाँ पे स्टिच कर दिया। अभी कैसे करना है, इसको फोल्ड कर दिया, अंदर वाली साइड, ऊपर की वाली साइड, ये राइट साइड है हमारी, ठीक है। उसको ऐसे पलट दिया जैसे अभी पलट के दिखाया था। पलटने के बाद आपको ये जो Stitching जो कपड़ा बाहर है उसको अंदर वाली साइड करके वो जो ऊपर का हिस्सा है उसके ऊपर रख देना है और दबा देना है इस तरीके से। सारा ऐसे ही करना है, जितनी Stitching करी है उसको अंदर वाली साइड करो और उसको ऊपर रखो और स्टिच कर दो। और अभी मैं मशीन पे भी आपको बता रही हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं वो Stitching अंदर कपड़ा जो है उसको अंदर करती जा रही हूँ और गोल्डन वाला जो कॉपर वाला फैब्रिक है जो प्रेस किया हुआ उसको उसके ऊपर रखती जा रही हूँ। तो इस तरीके से सफाई आती है। ये पहले प्रेस कर लेना अच्छे से और इस तरीके से किसी भी दुपट्टे पे, स्लीव्स पे, कोई भी अलग प्लाजो या सूट किसी पे भी ऐसे लगा सकते हो। लेंथ भी बढ़ जाती है अगर कई बार लेंथ कम होती है कोई कपड़े के अंदर, रे में कई बार लेंथ निकलती भी नहीं है, तो ऐसे में हमें हेल्प हो सकती है। तो इस तरीके से लगाना है, जैसे मैं आपको अभी दिखा रही हूँ। तो ये बॉर्डर में एक साइड तो हमारा जॉइंट आएगा, जैसा एक साइड से हम चले करते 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 जब उस साइड पे वापस पहुंचेंगे तो वहाँ पे जॉइंट आएगा। तो नाप के आपको उतना कट कर लेना है, जैसे इतना एक्स्ट्रा है मेरा अभी निकाल दिया, और दोनों को इस तरीके से पकड़ के स्टिच कर देना है और राइट साइड इसे करके अगेन वैसे ही अंदर फोल्ड कर देना है। इस तरीके से आपको करना है। नेक्स्ट हम स्लीव्स कट कर रहे हैं। जैसे दुपट्टा मैंने कट किया था, आपको ध्यान है, दुपट्टे की जो चौड़ाई है वो मीटर होती है, मैंने दो इंच प्लस रखी थी, उसमें साइड से जो कपड़ा बचा था उसमें स्लीव्स निकल सकती हैं। तो यहाँ पे रैंडमली मतलब लाइक मैंने बिना ऐसे इंची टेप के ऐसे स्लीव्स की लेंथ निकाल ली एक बार। अब वैसे मैंने मेजर कर लिया था बाद में, चालीस इंच थी, बहुत ज़्यादा थी। हालांकि इसमें से जब मैं फिटिंग कर रही थी ना इसकी, मतलब Stitching कर रही थी जब इसको, तो मैंने पाँच छः इंच लेंथ निकाल दी थी स्लीव्स की, क्योंकि बहुत ज़्यादा है चालीस, तो चाहे हम चूड़ियाँ वाली बनानी तो भी बहुत ज़्यादा है। और ऊपर से शोल्डर की जो चौड़ाई है वो निकल नहीं रही थी, तो मैंने इसमें ऐड कर दिया दो दो इंच का फैब्रिक। तो ये नॉर्मल है, बस आपको साइड पे ऊपर ऊपर ऐड कर देना है। और ऊपर से थ्री इंच डाउन कर दिया मैंने, थ्री इंच का मार्क लगाया, ऐसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की जैसे मैं कर रही हूँ अभी, जैसे शोल्डर हम करते हैं रखते हैं। तो ऊपर का मेजरमेंट हो गया, then fitting का मेजरमेंट लगा लिया और जितना एक्स्ट्रा था वो निकाल दिया। तो ये हमारी स्लीव्स कट हो चुकी हैं। अब इसमें ऊपर से कटाई दे दूंगी, जैसे हम डाउन करते हैं, शोल्डर डाउन करते हैं, कटाई कह लो जो भी कह लो। तो यहाँ से टू लेयर्स को पकड़ के नॉर्मली ऐसे आधे इंच के ऊपर कटाई डाल दूंगी। उसके बाद सेम ऐसे ही करना है, आपको फैब्रिक लेना है वही कॉपर वाला, उतनी ही चौड़ाई में मैंने कट किया, बस इसमें मैंने वो नहीं फ्यूज़ पेपर यूज़ नहीं किया, फ्यूज़ पेपर यूज़ नहीं किया, उसमें स्लीव्स काफ़ी हार्ड हो जाती है, क्योंकि चूड़ी वाली स्लीव्स है ना, तो वहाँ पे सल आने चाहिए, अगर फ्यूज़ पेपर थोड़ा हार्ड हो जाता। वैसे ही लगाना है आपको, पेन की मदद से निशान लगाना है, वहाँ वहाँ स्टिच करना है। Stitching को अंदर वाली साइड करके दबा के आपको स्लीव्स ऐसे रेडी करनी है, सेम वैसे ही। बाय the way मैं अभी आपको आगे फिर से दिखा देती हूँ, क्योंकि आप लोगों ने लास्ट वीडियो में बहुत बोला था, अच्छे से समझा दो। Stitching होगी स्लीव्स पर, ठीक है। अभी आपको मैं नॉर्मली बता रही हूँ, इस तरीके से अंदर करके लगाना है, ठीक है। लगाने के बाद कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, ऊपर से ऐसा आएगा, ठीक है। तो ये हो गया रेडी। अभी होगी स्टिच अंदर से भी, देखो पता नहीं चल रहा कैसे जॉइंट करा है, वो जॉइंट जो है ना वो गुम हो गया, जिसे हिडन बोल देते हैं हम, अब पता नहीं चल रहा। तो इस तरीके से ये होगी हमारी स्लीव्स रेडी। मैंने इसमें फिटिंग का मार्क लगा लिया, उसके बाद नॉर्मली जितनी हमें फिटिंग रखनी है स्लीव्स की, कहीं खुली रखते हैं, कहीं थोड़ा फिटिंग के अकॉर्डिंग रखते हैं, तो वैसे रख लिया। नेक्स्ट दुपट्टे के लिए जैसे लेंथ निकाली थी, नीचे मैंने same without fuse paper border लगा दिया, ये कॉपर वाला। साइडों पे अब कटिंग करिए चौड़ाई की, तो ऑब्वियसली साइडों पीको तो जाएगी नहीं, तो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। उसके लिए अगेन मैंने स्ट्रिप्स कट करी हैं। ये जो स्ट्रिप्स की चौड़ाई है, जितना मेरा स्केल है उसकी चौड़ाई मैंने ली है, यहाँ पे स्केल रख के आपको दिखा देती हूँ मैं, इतनी इसकी चौड़ाई है। और इसको भी हम वैसे ही लगाएंगे जैसे हमने स्लीव्स पे और नीचे घेरे पे लगाया, वैसे ही इसको फोल्ड करना है। तो ये स्ट्रिप्स हैं, पहले हल्का फोल्ड किया और फिर साइड पे थोड़ा एक्स्ट्रा छोड़ा, उसके ऊपर रखा, इस तरीके जैसे हमने घेर नहीं रेडी करा वैसे ही करना है सेम। ध्यान रखना जो स्लीव्स पे लगाया है, घेरे पे लगाया है और जो हम दुपट्टे पे लगा रहे हैं, ये सारा ये सारा फैब्रिक के ऊपर नहीं लग रहा, ये आउटर में जा रहा है। आउटर में डिटेलिंग मतलब चौड़ाई ऑटोमेटिक बढ़ रही है। तो ऐसे ही यहाँ पे स्टिच करना है दुपट्टे पर सारा, और दुपट्टे पे स्टिच करने के बाद आपको पलट लेना है, राइट साइड नीचे वाली साइड कर देनी है और रॉन्ग साइड ऊपर वाली साइड करनी है ताकि आसानी हो सके। और इस तरीके से जो Stitching करी है ना साइडों के दुपट्टे की, तो वो ऐसे दबाते जाओ जैसे आपको दिखा रही हूँ, देखो कितनी सफाई आई है। बस इसी तरीके से दोनों साइड पे ऐसे लगा के उसको दबाते जाना है, पता नहीं चलेगा। चाहे दुपट्टा कई बार रिवर्स भी हो जाता है ना, दुपट्टा तो होता ही रहता है उल्टा सीधा, तो बिल्कुल भी ऐसे बुरा नहीं लगेगा क्योंकि Stitching नज़र नहीं आएगी, ये स्ट्रिप्स आउटर में जा रही है इसलिए। तो इस तरीके से सूट रेडी हो गया है और कुछ पहना हुआ, स्टाइलिंग किया हुआ ऐसा लग रहा है। ट्रांजिशन वीडियो आप देख सकते हो, इसमें काफ़ी सारी पोजेज ऐसे ही पिक्स मैंने क्लिक करी हैं एंड काफ़ी सारी वीडियोस वगैरह इधर उधर लोकेशन पे, सो वो भी आप देख लेना। So that is the today's video. बताना मुझे कैसा लगा, अब अच्छे से एक्सप्लेन किया सब कुछ कि लास्ट टाइम था आपका क्वेश्चन कि कैसे लगाया है, <laughs> वो गले पे कैसे लगाया है, स्लीव्स पे कैसे लगाया है, वो सब कुछ मैंने अच्छे से बता दिया। अगर अभी आपको कोई दिक्कत है, कमी है, तो प्लीज़ मुझे कॉमेंट्स में बताना, नेक्स्ट वीडियो में और इंप्रूवमेंट के साथ वीडियो ला दूंगी। So that is the today's video, I hope you like it. So अगर वीडियो पसंद आती है आपको, ट्यूटोरियल अच्छा लगता है, then please like and subscribe for more such videos. Okay, bye bye, love you.